Stress stress stress, आजकल हर किसी को stress है, लेकिन अपने dimag को shant रखने के लिए, मेंटल पीस के लिए कोई ऐसी दस चीज़ें जो आप अपने घर पे रख सकते हैं या अपनी रोज़मर्रा की लाइफ में यूज़ कर सकते हैं, उनके लिए बने रहिएगा। Welcome to holistic health with Garima. Easy और बहुत इंटरेस्टिंग health टिप्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। छठा क्या करना है is pranayam. बहुत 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 इफेक्टिव वे है। हम पूरा दिन डिटॉक्स डिटॉक्स करते रहते हैं। आपके शरीर को डिटॉक्स कैसे करना है, आपके dimag को डिटॉक्स कैसे करना है, वो pranayam कर सकता है। बहुत सारे pranayam आते हैं, मैं आपको कोई ज़्यादा नहीं योगा वगैरह करने के लिए नहीं, pranayam मतलब आपकी ब्रीदिंग प्रैक्टिस कैसे करते हैं। अपनी सांस को ऑब्ज़र्व करिए, वो अंदर जा रही है, बाहर आ रही है, आपका एक एक सेल, आपका एक एक आपकी बॉडी का पार्ट आपके सांस से चल रहा है, तो उसको ज़रूर ऑब्ज़र्व करिए। बहुत सारे आसन्स हैं जो pranayam आप कर सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं, भ्रामरी उद्गीत कर सकते हैं। एक मैं आपको चीज़ करके दिखाती हूँ जो मेरे को बहुत इफ़ेक्टिव लगती है, वो है ओम का उच्चारण कैसे करना है, जो कि आपके नर्व्स को बहुत अच्छा एक्टिवेट करता है। तो ओम म में हम तीन पोर्शन में इसको डिवाइड करेंगे। ओ करेंगे तो हमारे पेट पे वाइब्रेशंस होंगी, अ करेंगे तो हमारी चेस्ट पे वाइब्रेशंस होंगी, और म करेंगे तो हमारे हेड पे वाइब्रेशंस होंगी। आंखें बंद करके एक बार मैं करके दिखा रही हूँ। ओ ऐसे ग्यारह बार सुबह करके देखिएगा, मज़ा आ जाएगा। ऐसा लगता है एक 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 पूरा ब्रेन खुल गया, सारी नसें खुल गई। बहुत इफेक्टिव तरीका है, ट्राई ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, सातवीं चीज़ क्या कर सकते हैं अपने घर पे प्लीज़ ऐसी नास्तिक वाली फ़ोटोएँ नहीं लगाएंगे। स्केलेटल्स लगा लेते हैं लोग, एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग जिसका कोई सर नहीं आ रहा, पैर नहीं आ रहा, अजीब अजीब सी फोटोग्राफ, डिप्रेशन वाली एक लड़की बैठी है समुंदर किनारे, अकेली बेचारी बैठी है, ऐसी फ़ोटोज़ नहीं लगानी हैं। हमें जीना है, हमें लाइवली रहना है। स्माइलिंग फेसेस लगाइए, खुशी की मुहूर्त लगाइए, बहुत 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 अच्छा हेल्दी एनवायरनमेंट लगाइए। बेशक कोई फ़ोटो मत लगाइए, लेकिन नेगेटिव फ़ोटोज़ नहीं लगानी है, ठीक है। एक और चीज़ है जो छोटी सी टिप है कि जो लोग हमारा साथ छोड़ के जा चुके हैं, हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं जो एक्सपायर कर चुके हैं, उनकी बहुत ज़्यादा फ़ोटोग्राफ्स अपने घर पे मत लगाइए। वो स्पेशली वास्तु के हिसाब से कोई एरिया होता है वहीं पे रखनी चाहिए, या कोई डायरेक्शन होती है वहीं पे रखनी चाहिए, या फिर जैसे अगर मुझे किसी से बहुत प्यार है और वो अब मेरे साथ नहीं है तो मैं जब भी उनकी फ़ोटो देखूंगी मैं सैड हो जाऊंगी, और वो नहीं होना है। वो जहाँ हैं वो खुश रहें, हम जहाँ हैं हम खुश रहें। तो उसके लिए आपको अपने आप को पेपअप करके रखना है। एक चीज़ क्या करना है, डिजिटल डिटॉक्स। वही डिटॉक्स डिटॉक्स तो डिजिटल डिटॉक्स। हम बहुत ज़्यादा, ये मेरी भी यूट्यूब पे ही वीडियो बन रही है, लेकिन हम बहुत ज़्यादा अपने आप को डिजिटली ऑक्यूपाई कर रहे हैं। कम से कम इतना करिए कि सोने से एक घंटा पहले आप डिजिटल सारी चीज़ों से संन्यास ले लें। उस पर ना फ़ोन चेक होगा, ना लैपटॉप चेक होगा, ना टीवी चलेगा, ना आपके कोई और चीज़ चलेगी, ताकि आप डिजिटली अपने आप को एक घंटा पहले डिटॉक्स कर पाएँ। सोने का एक टाइम बनाइए, उस टाइम पर बेड पे ज़रूर जाइए और एक घंटा पहले अपने आप को इन सारी चीज़ों से दूर कर लें। आपके बेड पे कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम नहीं पड़ा होना चाहिए। बहुत लोगों की आदत होती है अपना फ़ोन अपने बेड के सरहाने के नीचे ही रख लेते हैं, पता नहीं क्या हो जाएगा। ऐसा नहीं करना है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम आपके बेड पे नहीं पड़ा होना चाहिए जब आप अपने बेड पे सोने के लिए जा रहे हैं। कोशिश करें अपने आप को एक घंटा पहले डिटॉक्स करने के लिए डिजिटली। उसके बाद नाइन्थ पॉइंट है, कभी पार्क्स में देखा है हा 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 हा, वो हंसते हैं और जब हम उन्हें देखते हैं तो हमें हंसी आ जाती है। वो तो फेक कर रहे होते हैं लेकिन हम असली में हंस रहे होते हैं। तो ये एक रूल याद रखिए, fake it till you make it, मतलब तब तक नाटक करिए जब तक अंदर से हंसी खुद से ना निकल आए। ऐसे लोगों के साथ बैठिए जो आपको हंसा पाए, ऐसे लोगों के साथ नहीं आए हाय तेरे साथ तो बड़ा बुरा हुआ, कैसे जिएगी तू, ऐसे लोगों के साथ नहीं बैठना है। ऐसे लोगों के साथ बैठिए जो आपको पेपअप कर पाए, पुश कर पाए, आगे जीने के लिए आपको बहुत मोटिवेट कर पाए। ठीक है, तो अच्छे लोगों के साथ बैठिए, सत्संगत करिए, अच्छी किताबें पढ़ सकते हैं, अच्छे थॉट्स पढ़ सकते हैं, अच्छे लोगों के साथ इंटरेक्ट करिए ताकि आपकी बॉडी आपको बहुत बहुत साथ दे आगे बढ़ने के लिए, पीछे जाने के लिए नहीं। इसके बाद लास्ट दसवां पॉइंट वो ये है कि आपको अपने आप को तामसिक खाने से थोड़ा सा दूर रखना है। ठीक है, तो स्पेशली जब आप अपने मेंटल में बहुत ज़्यादा stress में होते हैं और आपको किसी हद तक डिप्रेशन का भी शिकार हो जाते हैं, तब आपको क्या करना है कि ऐसे खाने लेने हैं जो आपको बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट दें, आपके बॉडी से एंटीऑक्सीडेंट ले जाएं, ऐसे वाले खाने नहीं। अल्कोहल बिल्कुल नहीं, स्मोक बिल्कुल नहीं, तंबाकू बिल्कुल नहीं, नॉनवेज जितना हो सके उतना कम करिए।
इस तरह से अपने खाने को अगर आप प्योर करते हैं तो आपके थॉट्स भी प्योर होते हैं। बहुत बहुत इफ़ेक्टिव तरीके हैं, यूज़ करके देखिएगा। कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना अगर कुछ भी कर पाए हो या अगर कुछ करने में प्रॉब्लम आ रही है, थोड़ी हेल्प और चाहिए हो या किसी चीज़ पे एलैबोरेशन चाहते हो तो प्लीज़ स्टे ट्यून्ड। और बहुत अच्छे से अच्छी अच्छी लिविंग करते हुए, smile smile करते हुए सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Take care, bye bye.